Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। तो कैसे हो आप लोग सभी, क्या हाल चाल है? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, बढ़िया हैं। दोस्तों जैसा कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था, हम लोग physics स्टार्ट करने वाले हैं और physics का जो पहला आप लोगों का चैप्टर है जिसका नाम है मेजरमेंट यानी मापन, वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और ये बिल्कुल physics का सबसे बेसिक चैप्टर है। अगर आप लोग ये नहीं पढ़ोगे, सीधे आप लोग दूसरे चैप्टर पे कूदोगे तो ऑब्वियसली आप लोगों को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आने वाली है। तो बिल्कुल बेसिक से हम लोग पढ़ेंगे सब कुछ। चलिए, और एमसीक्यू कहां से करने हैं आप लोगों को, एमसीक्यू की प्रैक्टिस दोस्तों डेली दो क्लास होती है आप लोग की एमसीक्यू की, एक बजे और दोपहर दो बजे। एक बजे science के मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस करते हैं, दो बजे science के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करते हैं। इन दोनों ही क्लासेस में हजारों बच्चों में आप लोगों को आपकी रैंक मिलती है। तो क्लास में आइए, आप लोगों को यहाँ पर रैंक में मिलती है, आप लोगों को पता पड़ेगा आप लोग की प्रिपरेशन किस लेवल की चल रही है। तो Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करिए, वहां पर गोल सेलेक्ट करें एसएससी एग्जाम, इसके स्पेशल क्लासेज में आइए, मेरा नाम सर्च करिए नीरज जांगिड़, मुझे आप लोग फॉलो कर ले, इधर स्पेशल क्लासेज में आपको क्लास मिल जाएगी। जो भी क्लास आप लोग खोलोगे आप लोगों से कोड पूछा जाता है, तो नीरज इलेवन लगा के आप लोग इसको अनलॉक कर लीजिएगा, ठीक है दोस्तों। और एक चीज और बता दूं, science का मेरा एक फाउंडेशन बैच है जो कि सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इसमें सारी चीजें physics, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में करवा रहा हूं। मंडे से ही स्टार्ट हुआ है, दो क्लास स्टार्ट हुई है इसमें। बायोलॉजी मैंने आप लोगों को पढ़ा रहा हूं, तो आप लोग इससे जुड़िए और जो भी science में आप लोगों के प्रॉब्लम है वो आप लोगों की बिल्कुल दूर हो जाएगी। बिल्कुल बेसिक से कंप्लीट आप लोगों का कोर्स है। जब आप लोग इसको ज्वाइन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, एसएससी एग्जाम का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। यहाँ पर प्राइस आएगी, ये पे ना करें, कोड लगाइए नीरज ग्यारह, जो डिस्काउंट आए वो वाली प्राइस पे करेंगे। बेस्ट है, बारह महीने चौबीस महीने का आप लोग लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं मेजरमेंट यानी मापन। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को पता होना चाहिए फिजिकल क्वांटिटी क्या होता है, भौतिक राशि क्या होती है। दोस्तों फिजिकल क्वांटिटी आप लोग किसको बोलोगे? ऐसी कोई भी चीज जिसका आप लोग मेजरमेंट कर सको, जिसको आप लोग माप सको, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फिजिकल क्वांटिटी। जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि आपकी हाइट क्या है, आप लोग बोलेंगे सर मेरी हाइट है छह फीट या पाँच सात है, पाँच पाँच है, तो आप लोग अपनी हाइट को मेजर कर पा रहे हो ना, तो आपकी हाइट जो हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, एक फिजिकल क्वांटिटी, एक भौतिक राशि हो जाएगी। मैंने बोला आपकी बॉडी का टेम्परेचर कितना है, आप लोगों ने मेजर किया तो बोला कि सर मैं तो 98.6 है, तो टेम्परेचर भी आप लोग मेजर कर पा रहे हो, तो ये भी आप लोगों की एक फिजिकल क्वांटिटी है, एक भौतिक राशि है।
मैंने आप लोगों से पूछा कि बताइए आज आप लोग कितना खुश है, 100 ग्राम, 200 ग्राम, 250 ग्राम। तो जो आप लोगों की हैप्पीनेस है, जो आप लोगों की खुशी है, क्या आप लोग उसका मेजरमेंट कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो हैप्पीनेस एक फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। क्या बात समझ में आ रही है? फिजिकल क्वांटिटी किसको बोलेंगे? तो आइए हम लोग डेफिनेशन से समझते हैं। फिजिकल क्वांटिटी आप लोग किसको बोलोगे? जिस चीज का आप लोग मेजरमेंट कर सके। जैसे भैया ये कुत्ता है, इसकी हाइट कितनी है, आप लोग मेजर कर सकते हो क्या? इसको नीचे से पकड़े ऊपर रख दो, तो जी हाँ, आप लोग इसकी हाइट का मेजरमेंट कर सकते हो। मैंने आप लोगों को बोला कोई टेबल है, इसकी लेंथ कितनी है, लंबाई कितनी है, आप लोग मेजर कर सकते हो, बिल्कुल कर सकते हो। इसके लिया हम लोगों ने देख लिया। तो जो भी चीज का हम लोग मेजरमेंट कर सकते हैं उसको हम लोग बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटी। तो इसके एग्जाम्पल क्या क्या हो जाएंगे दोस्तों? हाइट इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, टेम्परेचर हो जाएगा, और बहुत सारे एग्जाम्पल इसके। जैसे भैया वॉल्यूम, जैसे आप लोग मार्केट से मिल्क लेकर आए, दूध लेकर आए, 2 लीटर 4 लीटर, तो आप लोग मेजर कर पा रहे हो ना, जब तो उस पर लिखा हुआ है 2 लीटर है या 3 लीटर है या 4 लीटर। तो जितनी भी चीजें आप लोग मेजर कर पाओ उनको हम लोग बोलते हैं फिजिकल क्वांटिटी। दोस्तों ध्यान रखेंगे, ये फिजिकल क्वांटिटी नहीं है कि आज आप लोग कितना खुश हैं, कि आप लोगों को, आप कितना प्यार करते हो किसी व्यक्ति को, या आप लोगों को कितना गुस्सा आ रहा है, क्या आप लोग इस चीज का मेजरमेंट कर सकते हो? नहीं कर सकते। तो दोस्तों जो आप लोगों की हैप्पीनेस है, जो आप लोगों की हैप्पीनेस है, लव है, आप लोगों का जो गुस्सा है, इसका आप लोग मेजरमेंट नहीं कर सकते, तो ये आप लोगों की फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। ठीक है, चले आगे आ जाओ। अब बात करते हैं दोस्तों, जितनी भी फिजिकल क्वांटिटी होती है इसको हम लोग अलग-अलग पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं। जैसे कुछ इसके, जैसे कुछ आप लोग की फिजिकल क्वांटिटी, कुछ भौतिक राशि को आप लोग सदिश बोलोगे, किसी को अदिश बोलोगे, किसी को मूल राशि बोलोगे, किसी को व्युत्पन्न राशि बोलोगे। तो आज तक ये समझ में नहीं आया है चक्कर क्या है ये। तो आइए मैं आप लोगों को इसका क्लासिफिकेशन करवाता हूं, इसका वर्गीकरण करवाता हूं, इसके टाइप्स बताता हूं। दोस्तों फिजिकल क्वांटिटी को हम लोग दो पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं। एक तो दोस्तों हम लोग उसकी डायरेक्शन के और मैग्नीट्यूड के बेसिस पे, और एक हम लोग उसके मेजरमेंट या यूनिट के बेसिस पे। अभी आप लोग इसको बिल्कुल भूल जाइए, केवल और केवल आप लोग इधर ध्यान लगाइए। इसका मतलब क्या है, जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि आपकी हाइट क्या है, आपने बोला कि सर मेरी हाइट है 6 फीट, मान लीजिए फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपकी हाइट है 6 फीट। दोस्तों जब आप लोगों ने अपनी हाइट का मेजरमेंट कर लिया तो क्या आपकी हाइट एक फिजिकल क्वांटिटी है क्या, एक भौतिक राशि है क्या? जल्दी से मुझे बताइए। जी हाँ, आपकी हाइट जो है वो एक फिजिकल क्वांटिटी है, एक भौतिक राशि है, इसमें कोई भी दिक्कत की बात नहीं है।
बट दोस्तों क्या आप लोग अपनी हाइट को बताने के लिए, जैसे आप लोग अब मुझे अपनी हाइट बता रहे हो, आपने बोला छह फीट, तो आपने किस चीज का इस्तेमाल करा? बस ये तो बताया आपने कि मैग्नीट्यूड कितना है। मैग्नीट्यूड का मतलब मान, छह फीट है, चार फीट है, पांच फीट है, पांच फुट दो इंच है, कितना है, आपने केवल मैग्नीट्यूड बताया ना। आपने क्या मुझे डायरेक्शन बताई क्या कि नहीं छह फीट इस डायरेक्शन में या छह फीट इस डायरेक्शन पे, नहीं बताई आपने। तो आपकी जो हाइट होगी इसको रिप्रेजेंट करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड की रिक्वायरमेंट है, आपको डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है। तो कुछ फिजिकल क्वांटिटी ऐसी होती है, कुछ भौतिक राशियां ऐसी होती है जिनको रिप्रेजेंट करने के लिए, जिनको व्यक्त करने के लिए आप लोगों को डायरेक्शन की जरूरत पड़ती है, और कुछ फिजिकल क्वांटिटी ऐसी होती है जिनको डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती। तो जिनको डायरेक्शन की जरूरत नहीं पड़ती उसको हम लोग बोलते हैं स्केलर क्वांटिटी, अदिश राशियां, और जिनको डायरेक्शन की जरूरत पड़ती है रिप्रेजेंट करने के लिए उनको हम लोग बोलते हैं वेक्टर क्वांटिटी यानी सदिश राशि। समझ गए बात को? कोई दिक्कत, कोई परेशानी? तो बस इन दोनों पे अभी हम लोग चर्चा करते हैं। इसको अभी आप लोग भूल जाइए, इसको ना, ये पता नहीं इसके क्या क्या टाइप है, मुझे नहीं पता, इसको सब भूल जाइए, केवल और केवल आप लोग अभी यहां पर ध्यान रखेंगे। समझ गए बात को? क्लियर? आ जाओ। तो बात करते हैं सर स्केलर क्वांटिटी के बारे में, बताइए ना क्या बोल रहे थे आप? मैं बस ये बोल रहा था ऐसी फिजिकल क्वांटिटी जिनको रिप्रेजेंट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए हो, मान चाहिए हो, डायरेक्शन नहीं चाहिए हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? स्केलर क्वांटिटी बोलते हैं। आप लोगों को यहां पर केवल और केवल मैग्नीट्यूड चाहिए, आप लोगों को डायरेक्शन की रिक्वायरमेंट नहीं है। जैसे सर इसके कुछ एग्जाम्पल बताइए। मैंने आप लोगों को बोला, जैसे आप लोगों ने बोला भाई आपकी गाड़ी में जब आगे वो लगा हुआ रहता है ना जिसमें डिस्टेंस आती है, अपने आपकी गाड़ी कितनी चल गई, हजार किलोमीटर चल गई या एक लाख किलोमीटर चल गई, पचास हजार किलोमीटर, चाहे बाइक हो चाहे एक्टिवा हो कार हो, सब में आता है। उसको क्या बोलते हैं जो डिस्टेंस मेजर करता है? बताओ उसका नाम क्या है, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या है? देखो वहां पर रीडिंग लिखी रहती है ना, जैसे वन सिक्स वन थ्री, जैसे एक हजार छह सौ तेरह किलोमीटर चल गई आपकी गाड़ी, तो उसको हम लोग बोलते हैं, जो आपकी डिस्टेंस को मेजर करता है ना, उसको हम लोग बोलते हैं ओडोमीटर, है ना। गलती से ये ना बोल दे स्पीडोमीटर, स्पीडोमीटर तो आपकी स्पीड मेजर करता है, चाल। तो दोस्तों आप लोग मुझे बताइए, ये सोलह सौ तेरह किलोमीटर मान लो वहां पर लिखा हुआ है, इसने केवल मैग्नीट्यूड ही बताया ना कि भैया आपकी गाड़ी ने इतनी डिस्टेंस ट्रेवल कर ली सोलह सौ तेरह किलोमीटर या एक हजार छह सौ तेरह किलोमीटर। क्या इसने बताई क्या पहले उधर सोलह सौ तेरह उधर गई है या सोलह सौ तेरह इधर गई है या सोलह सौ तेरह इधर गई है? नहीं, उसने केवल और केवल मैग्नीट्यूड बताया है। तो डिस्टेंस आप लोगों का एक स्केलर क्वांटिटी हो जाएगी, एक अदिश राशि हो जाएगी। दोस्तों मार्केट से आप लोग दूध लेकर आए, मान लो चार लीटर दूध लेकर आए, तो मैंने आप लोगों से पूछा कितना दूध लेकर आए, दूध का वॉल्यूम क्या है, आपने बोला चार लीटर। मैं आप लोग ऐसे बताओगे कि चार लीटर इधर, चार लीटर इधर या चार लीटर इधर, नहीं, आप लोगों को सिर्फ मैग्नीट्यूड बताना है। मैं अगर आप लोगों से पूछूं टाइम कितना हो रहा है, मतलब टाइम आप लोगों ने बोला कि जैसे मान लीजिए कि मुझे यहां से यहां पर चलने में 20 सेकंड लगता है। अब मैं ये पूछूं 20 सेकंड कैसे लगते हैं, ऐसे लगते हैं, ऐसे लगते हैं, बस टाइम जब भी आप लोग रिप्रेजेंट करोगे सिर्फ आप लोगों को वैल्यू चाहिए, मैग्नीट्यूड चाहिए, डायरेक्शन नहीं चाहिए। तो सारे के सारे आप लोगों के एग्जाम्पल हो जाएंगे। आप लोग मार्केट से मान लीजिए दोस्तों कुछ चीज लेकर आए 1 किलोग्राम, तो मैंने बोला कितनी चीज लेकर आए आप लोग, ये तो बोलो 1 किलोग्राम लेकर आए हूं, जैसे चावल 1 किलोग्राम लेकर आए हूं, ये थोड़ी बताओगे 1 किलोग्राम इधर लाए हूं, 1 किलोग्राम इधर। केवल वहां पर आप लोगों को मैग्नीट्यूड चाहिए, डायरेक्शन नहीं चाहिए। दोस्तों स्पीड भी आप लोगों की स्केलर क्वांटिटी होती है, बट देखो अभी आप लोग यहां पर रटो मत, ये जितने भी एग्जांपल्स हैं आप लोगों को रटने की जरूरत नहीं है। आप लोग क्या करते हो सर, रटते हो आप, है ना, आप लोग रटते हो कि चलो डिस्टेंस रट लिया, स्पीड रट लिया, मास, वॉल्यूम, टाइम, ये सारी रट लेते हो कि ये सारी की सारी स्केलर है। रट क्यों रहे हो ना आप, समझो ना यार, एग्जाम में तो बहुत सारी चीजें रटने के लिए वो रट लेना, जो चीजें समझी जा सकती है पहले उसको तो समझो, क्योंकि एग्जाम में आप लोग को बहुत सारी चीजें होगी रटने के लिए, जैसे आप लोग पॉलिटी भी पढ़ोगे, हिस्ट्री भी पढ़ोगे, ज्योग्राफी में भी बहुत सारी चीजें रटनी है, science में भी बहुत सारी चीजें रटनी है आप लोगों को, तो रटने वाला पार्ट हमारे पास में बहुत सारा है। तो जो चीज समझी जा चुकी, समझी जा सकती है पहले तो उसको तो समझे, ठीक है। तो आप लोग इजीली देख पा रहे हो ये सारी की सारी अदिश राशि है, मैंने आप लोगों को एग्जाम्पल से समझाया है। बात आती है सर ये स्पीड कैसे एक अदिश राशि है, तो इसके लिए आप लोग थोड़ा सा रुकिए, जब मोशन वाला चैप्टर पढ़ेंगे तब आप लोगों को समझ में आएगा स्पीड जो है वो कैसे आप लोगों की स्केलर क्वांटिटी है, अदिश राशि है, और वेलोसिटी जो वेग होता है वो कैसे सदिश राशि है। तो देखो अभी आप लोग जानते हो वॉल्यूम क्या होता है, टाइम क्या होता है, डिस्टेंस क्या होता है, तो आप लोग इजीली बता सकते हो ये स्केलर होगी या वेक्टर होगी। बट जो क्वांटिटी आप लोग जानते ही नहीं हो कि प्रेशर क्या होता है, समझ रहे हो बात को, प्रेशर क्या होता है, मैग्नेटिक इफेक्ट क्या होता है, तो आप लोग कैसे बता पाओगे स्केलर होगा या वेक्टर होगा, है ना। तो उसके लिए आप लोग वेट करिए, जैसे जैसे physics चलते जाएगी आगे आप लोगों को सब कुछ समझ में आता जाएगा। इधर एक साथ मैं सारी नहीं बता सकता, विस्कोसिटी, सरफेस टेंशन, वरना फिर तो रटवाने वाली बात हो जाएगी। तो जब हम लोग पढ़ेंगे विस्कोसिटी तब आपको खुद को समझ में आ जाएगा कि ये स्केलर है या वेक्टर है, ठीक है। चले आगे आ जाइए। अब हम लोग बात करते हैं वेक्टर क्वांटिटीज की। वेक्टर क्वांटिटीज कौन सी हो जाएगी? ऐसी आप लोगों की राशियां जिनके लिए आप लोगों को मैग्नीट्यूड भी चाहिए हो, डायरेक्शन भी चाहिए हो। यहां पर आप लोगों को मैग्नीट्यूड भी चाहिए as well as direction also needed. यहां पर दोनों चीज की रिक्वायरमेंट है। सर इसके कुछ एग्जांपल बताइए। जैसे दोस्तों बल हो जाएगा फोर्स। मैंने आप लोगों को बोला, मैंने आप लोगों को बोला कि मेरे ऊपर 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है। मैंने आपको बोला मेरे ऊपर 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, तो क्या इतना सफिशिएंट है क्या बताने के लिए? मुझे आप लोगों को डायरेक्शन भी बतानी पड़ेगी कि भैया 10 न्यूटन आप लोगों का इधर लग रहा है, या 10 न्यूटन आप लोगों का इधर लग रहा है, या 10 न्यूटन इधर लग रहा है, क्योंकि हर एक फोर्स का एक अलग-अलग इफेक्ट होगा। अगर ये 10 न्यूटन इधर लग रहा होगा तो ये मुझे लेफ्ट में गिरा रहा होगा, अगर 10 न्यूटन ऐसे लग रहा होगा तो ये मुझे राइट में गिरा रहा होगा, अगर 10 न्यूटन ऊपर से लग रहा होगा तो भैया मुझे पिचकाने की कोशिश कर रहा होगा। तो यहां पर आप लोगों का डायरेक्शन बताना जरूरी है कि कहां पर लग रहा है। तो फोर्स जो होता है वो एक आप लोग की वेक्टर क्वांटिटी होती है, डिस्प्लेसमेंट विस्थापन एक वेक्टर क्वांटिटी होती है। बट अभी ये सारे के सारे जो एग्जांपल्स है रटिए मत, जब हम लोग आगे पढ़ेंगे, जब आप लोग पढ़ोगे संवेग क्या होता है, वेग क्या होता है, इलेक्ट्रिकल इंटेंसिटी क्या होता है, आपको सब कुछ खुद ही समझ में आ जाएगा कि भैया ये वेक्टर होनी चाहिए, स्केलर होनी चाहिए। ठीक है, चलिए आगे, चलिए आगे, चलिए चलते हैं आगे, आ जाइए। अब बात करते हैं कि सर आपने जब चार्ट बनाया था ना, उधर इधर भी कुछ था, तो ये तो आपने बता दिया, अब उधर वाले की बात करो तो ये तो मैंने आप लोगों को डायरेक्शन की बेसिस पे, दिशा के बेसिस पे जितने भी फिजिकल क्वांटिटी थी उनको मैंने दो पार्ट में क्लासिफाई करा था। वो या तो स्केलर होगी या वो वेक्टर होगी। मतलब किसी फिजिकल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको डायरेक्शन चाहिए होगी, किसी में नहीं चाहिए होगी। अब बाकी सर किस आधार पर हम लोग करते हैं वर्गीकरण, देखो अब दोस्तों दिशा के आधार पर होगी, अब इसको बिल्कुल भूल जाओ। अब हम लोग बात करेंगे जितनी भी फिजिकल क्वांटिटी होगी वो या तो आप लोगों की फंडामेंटल होगी या आप लोगों की डेराइव्ड होगी। अभी उसको छोड़ो, पहले इसको समझो, या तो वो फंडामेंटल होगी या डेराइव्ड होगी, या वो मूल राशि होगी या व्युत्पन्न राशि होगी। अब आप लोग बोलेंगे सर कैसे पता पड़ेगा वो फंडामेंटल क्वांटिटी है या नहीं है, कैसे पता पड़ेगा वो डेराइव्ड क्वांटिटी है या नहीं है। दोस्तों डेराइव्ड, डेराइव्ड जैसे कि नाम से माना, जो किसी चीज से डेराइव्ड हो, जो किसी चीज से निकले, जो किसी चीज से उत्पन्न हो। जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि ये आपके पास में एक रेक्टेंगल है, मैंने आप लोगों को बोला बताइए इसकी लंबाई क्या है, इसकी लंबाई का मेजरमेंट करो। तो आप लोग मुझे बताइए जब आप लोग इसकी लेंथ का मेजरमेंट करने जा रहे हैं, आप लोग स्केल लेकर गए, ये आपने नापा, आपने बोला कि सर इसकी है 10 सेंटीमीटर इसकी लंबाई है। तो क्या लेंथ को निकालने के लिए क्या आप लोगों को किसी और पे डिपेंडेंट होना पड़ा क्या? अब ऐसे बोलना सर स्केल पे डिपेंडेंट होना पड़ा, अरे वो तो होते ही यार, आंखों से थोड़ी कर लेते, जैसे नाप लेते हो आप लोग सामने वाले को, तो यहां पर थोड़ी कर लेते आप लोग, 10 सेंटीमीटर है ये, स्केल का तो करना ही पड़ता। मेरा क्वेश्चन ये है कि लेंथ क्या किसी फॉर्मूले से निकल रहा है क्या? लेंथ का कोई फॉर्मूला है क्या? एरिया इंटू विड्थ बट्टे हाइट इंटू वॉल्यूम, ऐसा कुछ फॉर्मूला है क्या इसका? नहीं दोस्तों, सिंपल है यार, मेजर कर लो, लेंथ किसी पे डिपेंड ही नहीं कर रहा। तो जो किसी चीज पे डिपेंड ही नहीं कर रहा या जिस चीज को निकालने के लिए आपको किसी फॉर्मूले की, किसी सूत्र की जरूरत ही नहीं पड़ रही, वो आप लोग की फंडामेंटल क्वांटिटी है। तो लेंथ इसका एक एग्जाम्पल हो जाएगा। क्लियर है, समझ गए बात को?
दोस्तों मैंने आप लोगों को बोला मार्केट से कुछ चावल लेकर आए, आप लोग चावल लेकर आए, मैंने बोला कितने किलो है, तो आप लोगों ने तोला उसको देखा 4 किलो है। तो आप लोग मुझे बताइए क्या जो द्रव्यमान है, जो मास है, जो द्रव्यमान है, उसको निकालने के लिए क्या कोई फॉर्मूला लगाना पड़ रहा है क्या? नहीं लगाना पड़ रहा। अब मैंने आप लोगों को बोला कि जो रेक्टेंगल है इसका एरिया निकालो, इसका क्षेत्रफल निकालो। तो एरिया आप लोग कैसे निकालते हो रेक्टेंगल का? आप लोग सभी जानते हो, लेंथ इंटू विड्थ, लंबाई इंटू चौड़ाई। तो पहले आप लोगों को इसकी लंबाई निकालनी पड़ेगी, फिर आपको इसकी चौड़ाई निकालनी पड़ेगी, और जब दोनों को गुना करोगे तब जाके एरिया आएगा। यानी एरिया किसी चीज पे डिपेंड कर रहा है क्या? जैसे लेंथ तो किसी पे डिपेंड नहीं कर रहा था, बट एरिया तो कर रहा ना, क्षेत्रफल। इसके लिए आपको लेंथ भी चाहिए, आपको विड्थ भी चाहिए। तो एरिया एक कैसी क्वांटिटी हो जाएगी, एक डेराइव्ड क्वांटिटी हो जाएगी। ये लेंथ और विड्थ से निकला है आप लोगों का एरिया, समझ में आ रहा है? तो जो डेराइव्ड क्वांटिटी के एग्जांपल हो जाएंगे वो आप लोगों का हो जाएगा एरिया। जैसे मैंने आप लोगों को बोला कि कोई क्यूब है, कोई क्यूब है, इसका वॉल्यूम निकालो, तो आप लोग वॉल्यूम कैसे मेजर करोगे? इसकी length into weight into height. तो वॉल्यूम निकालने के लिए आप लोगों को किस किस चीज पर डिपेंड करना पड़, डिपेंड होना पड़ रहा है, लेंथ पे, वेट पे, हाइट पे। तो इन तीनों से आप लोगों का वॉल्यूम निकला है, तो वॉल्यूम एक डेराइव्ड क्वांटिटी, एक व्युत्पन्न राशि है। तो एरिया इसका एग्जांपल हो जाएगा, यानी क्षेत्रफल, और एक आप लोगों का वॉल्यूम हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप है ना यहां पर थे, यहां से आप लोग यहां पर गए, ये जो इन दोनों पॉइंट के बीच की जो डिस्टेंस थी वो मान लीजिए 100 मीटर थी, और यहां से यहां पर जाने पे जो आप लोगों को टाइम लगा वो लगा कितना, 50 सेकेंड। समझ गए बात को? तो मैंने आप लोगों को बोला स्पीड निकाल के बताओ, स्पीड। तो स्पीड क्या होता है आपका, डिस्टेंस अपॉन टाइम। कितनी डिस्टेंस ट्रेवल करी, 100 मीटर करी, कितने समय में करी, 50 सेकंड में करी, तो आपकी स्पीड कितनी हो जाएगी, 2 मीटर पर सेकंड आप लोगों की स्पीड हो जाएगी। तो स्पीड को निकालने के लिए, चाल को निकालने के लिए क्या आप लोगों को किसी और पे डिपेंडेंट होना पड़ रहा है क्या? किसी और चीज से आप लोग का स्पीड निकल रहा है कि? बिल्कुल। तो जो स्पीड होगी, जो चाल होगी, वो भी आप लोगों की डेराइव्ड क्वांटिटी होगी। दोस्तों समझे ही नहीं समझे बताओ यार। अच्छा टाइम कैसा है? टाइम, टाइम एक फंडामेंटल क्वांटिटी, डेराइव्ड क्वांटिटी है। टाइम जस्ट सिंपली मेजर कर लो, उसके लिए कोई फॉर्मूला थोड़ी चाहिए। तो टाइम आप लोगों का एक फंडामेंटल क्वांटिटी है। आप ज्यादा दिमाग मत लगाना। देखो सर टाइम है ना, टाइम ऐसे निकलेगा डिस्टेंस बट्टे स्पीड। देखो टाइम के लिए भी फॉर्मूला चाहिए सर, ये ऐसा तो दिमाग नहीं लगा रहा कोई कि देखो सर टाइम के लिए भी फॉर्मूला चाहिए, ऐसा तो हर चीज के लिए फॉर्मूला चाहिए। लेंथ एरिया होता है आप लोगों का लेंथ इंटू विड्थ, तो आप लोग बोलेंगे देखो सर लेंथ का भी एक फॉर्मूला है, एरिया बट्टे विड्थ। कैसे निकालते हो कि लेंथ? आपको किसी ने बोला कि ये एक रेक्टेंगल है, इसकी लेंथ निकालो, तो पहले उसका एरिया निकालोगे आप, फिर उसमें उसकी चौड़ाई का डिवाइड करोगे, चौड़ाई से भाग लगाओगे, ऐसे निकालते हो लेंथ? सिंपली आप लोग मेजर करोगे ना, क्या किसी चीज पर डिपेंड होना पड़ रहा है क्या? तो आप लोग का जो लेंथ हो गया, मास हो गया, टाइम हो गया, ये सारी की सारी आप लोग की फंडामेंटल क्वांटिटी है।
क्लियर है? चले आगे। मनीष गुप्ता जी बोल रहे हैं सर क्वेश्चन कराए, स्टार्ट हो गया क्या आपका? मनीष गुप्ता जी बोल रहे हैं सर क्वेश्चन करवाए, तो यही क्वेश्चन है, खुद से अपने आप से पूछो मनीष गुप्ता जी सिलेक्शन होगा या नहीं होगा आपका। यही क्वेश्चन है पहला आपके लिए, क्वेश्चन चाहिए ना ये क्वेश्चन। अब आप पूछोगे सर ये क्वेश्चन किस में आया था? ये सब में आया था और जिंदगी में आगे हमेशा आएगा, जब जब कुछ ना कुछ करोगे जिंदगी में हमेशा आएगा। तो खुद से पूछ लेना होगा या नहीं होगा। तो तुम बताओ फिर मैं बता दूंगा, पहले पढ़ तो लो यार। क्वेश्चन की क्लास चल तो रही है दोपहर एक बजे और दोपहर दो बजे, ठीक है। सर आपने बताया लेंथ, मास, टाइम, ये फंडामेंटल क्वांटिटी होती है। सर ये तीन ही होती है क्या? नहीं दोस्तों, फंडामेंटल क्वांटिटी हमारे पास में टोटल कितनी होती है ध्यान रखना है आप लोगों को, सेवन होती है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा आप लोगों से जाता है कि बताइए, चार आप लोगों को ऑप्शन दे देंगे, एक फोर्स दे देगा, एक प्रेशर दे देगा, एक विस्कोसिटी दे देगा और एक मान लीजिए इलेक्ट्रिक करंट दे दिया। इनमें से कौन सी एक फंडामेंटल क्वांटिटी है, इसमें कौन सी एक मूल राशि है बताइए। तो आप लोगों को ध्यान रखना है टोटल फंडामेंटल क्वांटिटी जो होती है हमारे पास में सात होती है। एक होती है लेंथ, टाइम, मास, ये तो बता दिया, मास, लेंथ, टाइम तो मैंने आपको बता ही दिया, ठीक है। इसके अलावा कौन सी होती है दोस्तों? टेम्परेचर भी होती है, इलेक्ट्रिक करंट, ल्यूमिनस इंटेंसिटी और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस। ये सारी की सारी आप लोगों की क्या है, फंडामेंटल क्वांटिटी है, ध्यान आप लोगों को रखना है। टोटल आप लोग के पास में सात होती है। क्लियर दोस्तों? जय कुमार जी बोल रहे हैं सप्लीमेंट्री क्वांटिटी बताएंगे, बताएंगे, अभी इतनी जल्दी क्यों है आपको, ठीक है आ जाओ। तो डेराइव्ड क्वांटिटी के बारे में मैंने आपको बता दिया, सप्लीमेंट्री अभी छोड़ो। हाँ अब इधर ध्यान रखो दोस्तों, कोई भी क्वांटिटी का आप लोग मेजरमेंट करते हो, जैसे मैंने आप लोगों को बोला आपकी हाइट कितनी है, आपने बताया सर सिक्स फीट मेरी हाइट है ना, छह फीट मेरी हाइट है। क्लियर है? चलो बताओ अपनी सब हाइट बताओ, बताओ, बताइए सब अपनी हाइट बताइए, बताओ सब अपनी हाइट बताओ, जल्दी से बताओ, मैं देख रहा हूं सबके कमेंट। पाँच छः, पाँच दो, आधे को तो अपनी हाइट ही नहीं पता होगी।
मुकेश रविदास जी बोल रहे हैं सर एक फीट का हूं मैं, वो तो तुम्हारी बातों से समझ में आ गया। उपेंद्र बोल रहे हैं दस फीट, यार वो मेरे घर में जाले लग गए यार ऊपर, वो सफाई करने बार आ जाओगे दिवाली में, है दस फीट मतलब कुछ भी यार। तो जिस प्रकार से आप जवाब दोगे यहाँ से भी वैसे जवाब मिलेगा सर दस फीट, कोई बता रहा है बारह फीट। तो एक बार दिवाली का समय आ रहा है, मुझे फालतू में टेबल पे चढ़ के यार करनी पड़ती है सफाई, गिरने का ऑर्डर रहता है यहाँ, बढ़िया आप ऐसे कर लेना, ठीक है। आदित्य जी बोल रहे हैं सर आपने वॉल्यूम स्केलर बताया, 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 तो बताओ क्या बताया? वेक्टर बताया क्या उसको? स्केलर को स्केलर तो बोलेंगे। मैं इतनी देर से कमेंट कर रहा हूँ आदित्य जी, सर आपने वॉल्यूम स्केलर बताया, आपने वॉल्यूम स्केलर बताया, वॉल्यूम स्केलर बताया, तो स्केलर को स्केलर तो बोलेंगे, और क्या बोलेंगे, वेक्टर बोलूं उसे? हाँ तो आ जाओ दोस्तों, किसी भी जब क्वांटिटी को आप लोग मेजर करते हो ना, जैसे आपने बोला कि सर मैंने अपनी हाइट मेजर कर ली है, मेरी हाइट है छह फीट, तो जब भी आप लोग किसी क्वांटिटी को मेजर करते हो तो आप लोगों को दो चीज चाहिए होती है। एक तो आप लोगों को ये वाली वैल्यू चाहिए, छह फीट है, सात फीट है, आठ फीट है, और हो सकता इसको हम लोग क्या बोलते हैं, न्यूमेरिकल वैल्यू। ये तो आंकिक मान है, ये तो क्या है, आंकिक मान है। एक तो ये वाला मान चाहिए आप लोगों को, और साथ में एक आप लोगों को ये भी तो चाहिए, ये छह फीट है या दो इंच है, कुछ भी मान लो एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर है, तो आप लोगों को पीछे लगाने के लिए कुछ चीज चाहिए। इसको हम लोग बोलते हैं यूनिट, इसको हम लोग बोलते हैं मात्रक। सर इसको यूनिट क्यों बोलते हैं? जैसे मैथ्स में आपने पढ़ा होगा, जैसे मैंने बोला one two three four eight, ये आप लोगों का कोई नंबर है, इसका यूनिट डिजिट बताइए, इकाई का अंक। तो इकाई का अंक क्या होता है, पीछे से चलते हैं, जो सबसे पहले दिखे इसी को तो यूनिट डिजिट बोलते हैं। तो मैंने आप लोगों को बोल दिया एक सौ अड़सठ मीटर, इसकी यूनिट बताइए, मात्रक क्या है, ये इकाई क्या है। तो पीछे से चलो, जो सबसे पहले दिखे, तो ये मीटर क्या है आप लोगों का यूनिट हो जाएगा। क्लियर है, समझ रहे हो बात को? तो कोई सी भी वैल्यू को आप लोग मेजर करते हो ना, तो आप लोगों को दो चीज होती है इसमें, दो चीज होती है। कौन कौन सी होती है? एक तो दोस्तों इसका नंबर होता है, एक आंकिक मान होता है, और एक होता है यूनिट यानी मात्रक। जैसे आप लोग यहां पर देखो, यहां पर आप लोग देखो, जैसे आपने बोला कि सर मेरे ऊपर फोर्स लग रहा है चार न्यूटन का, तो एक तो आपने मुझे ये वाली वैल्यू बताई, इसको बोलते हैं न्यूमेरिकल वैल्यू, आंकिक मान, और एक आपने मात्रक बताया। समझ गए? जैसे किसी ने बोला कि सर मैं मार्केट से एप्पल लेकर आया हूं छह किलोग्राम, इस एप्पल का जो द्रव्यमान है छह किलोग्राम है, एक तो ये न्यूमेरिकल वैल्यू बताई और साथ में आपने एक मात्रक बताया। क्लियर है क्या? तो यहां पर जो सिक्स और फोर आप लोग देख पा रहे हो, ये आप लोगों के नंबर्स है, ये आप लोगों के आंकिक मान है, और ये आप लोगों के क्या है दोस्तों, यूनिट है, ये आप लोगों के मात्रक है। समझ में आ गई बात को? समझ में आ गई? समझ में आ गई? अब एक प्रॉब्लम आना स्टार्ट हो गई हमारे पास में। जैसे मान लीजिए आप मेरे लिए एप्पल लेकर आए, सर मैं आप लोग के लिए एप्पल लेकर आया हूँ, मुझे बोलते थे ना मैं कुछ नहीं कर सकता, देखो सर आपके लिए एप्पल लेकर आया हूँ मैं खाने के लिए। अब एप्पल बोले सर आपके रखवा दी उधर। मैंने बोला कितनी एप्पल लेकर आए? आपने बोला साढ़े छः। मैं खुश हो गया, भाई साहब दूर से आया यार, साढ़े छः किलोग्राम एप्पल लेकर आया, अपना तो बढ़िया काम हो गया भैया, सात आठ दिन का काम हो जाएगा, पड़ोसियों में और बांटेंगे, पड़ोसी वाले दुआ और देंगे यार। तो जब गया तो मैंने देखा भैया इतना सा टुकड़ा पड़ा था, कोई खा रहा होगा तोता पैरट, थोड़ा सा टुकड़ा बच गया होगा, लिया है मेरे लिए। बोला सर मैं तो साढ़े छः ग्राम बोल रहा था, मैं तो साढ़े छः ग्राम बोल रहा था। तो जितनी खुशी मेरे को उस समय हुई थी ये सुन के, उतना ही दुख मेरे को ये सुन के हुआ। बट मैं अभी कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि वो स्टूडेंट निकल चुका था, डंडे वंडे तो पड़े थे बट स्टूडेंट नहीं था ना सामने। तो भैया यही दिक्कत है यार कि कोई किलोग्राम इस्तेमाल करता है, कोई ग्राम करता है। और भैया विदेश में तो चल मत जाना, जैसे आप लोग पहले वो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के कार्ड देखते थे ना, उसमें शॉन वो बिग शो के आगे लिखा होता था पाँच सौ पचास, मेरे को लगता था साढ़े पाँच सौ किलोग्राम का, वो पाउंड होता था वो। तो कोई पाउंड इस्तेमाल करता है। तो ये प्रॉब्लम है, क्या इस्तेमाल करें भैया हम लोग, जैसे ग्राम इस्तेमाल करें, किलोग्राम करें, पाउंड करें, या हम लोग बात करें लंबाई के लिए फिट इस्तेमाल करें, इंच करें, मीटर करें, क्या करें। तो इसके लिए हमारे पास में अलग अलग सिस्टम है, अलग अलग पद्धति है। सर पद्धति का नाम बताओ। जैसे एक है हमारा सीजीएस सिस्टम, जिसको फ्रेंच सिस्टम या मैट्रिक सिस्टम भी बोलते हैं। एक है हमारे पास में एफपीएस सिस्टम, जिसको हम लोग ब्रिटिश सिस्टम भी बोलते हैं, और एक है हमारे पास में एमकेएस सिस्टम। तो अगर आप लोग ये वाला सिस्टम फॉलो कर रहे हैं, ये सिस्टम बोलता है आप लोग लेंथ को लो किसमें, सेंटीमीटर में, द्रव्यमान को लो ग्राम में, टाइम को लो सेकंड में। तो जो एप्पल लेकर आया था, अगर मैं उसी समय पूछ लेता कि भैया साढ़े कौन सा सिस्टम फॉलो करते हो, तो बोलता सर मैं साढ़े छह लेकर आया हूं, और मैं आपके लिए जो एप्पल लेकर आया हूं मैं साढ़े छह लेकर आया हूं, और मैं सीजीएस सिस्टम फॉलो करता हूं। तो मुझे पता पड़ जाता है यार वो सीजीएस सिस्टम फॉलो करता है, इसका मतलब वो मास को किसमें नापता है, ग्राम में नापता है। तो मुझे पता पड़ जाता है उसी समय वो साढ़े छह ग्राम लेकर आया, मैं ज्यादा खुश नहीं होता। समझ गए बात को? तो भैया ध्यान रखो, ये आपके पास में तीन सिस्टम है, सीजीएस सिस्टम, एफपीएस सिस्टम और एमकेएस सिस्टम। सीजीएस सिस्टम बोलता है लंबाई को सेंटीमीटर में लो, मास जो भी द्रव्यमान मेजर कर रहे हो ग्राम में करो, और टाइम को करो सेकंड में, ठीक है। तो लेंथ को किसमें करो, सेंटीमीटर में करो, मास को द्रव्यमान को ग्राम में करो, और टाइम को किसमें करो, सेकंड में करो। क्लियर है दोस्तों? एफपीएस सिस्टम बोलता है कि जो भी लेंथ का मेजरमेंट कर रहे हो वो आप लोग फुट में करो। समझ में आ गया? आप लोग जो भी द्रव्यमान का मेजर कर रहे हो वो पाउंड में करो।
और जो भी आप लोग समय का मेजरमेंट कर रहे हो वो किस में करो, सेकंड में करो। एम के सिस्टम बोलता है यार लंबाई जो भी मेजर कर रहे हो वो आप लोग मीटर में करो, जो भी आप लोग द्रव्यमान मास का मेजरमेंट कर रहे हो वो किलोग्राम में करो, और जो भी समय का मेजरमेंट कर रहे हो वो आप लोग सेकंड में करो। ये बात समझ में आई है नहीं है बताओ। सर आपकी वजह से डीएफएल का एग्जाम में science में तेईस बट्टे चौबीस क्वेश्चन एकदम सही हुआ है, बहुत बहुत शुक्रिया। ओके दोस्तों बहुत बढ़िया। देखो अभी जितने पेपर हुए ना, चाहे रीट का पेपर हुआ और अभी एक उड़ीसा का हुआ था कोई यार इंस्पेक्टर का पेपर हुआ था, तो सारे क्वेश्चन अपनी क्लास से आए एक बजे दो बजे। और मैं ये नहीं बोल रहा मेरी वजह से आए, ये आपकी वजह से आए हैं। अगर आप लोग डेली क्लास अटेंड कर रहे हैं, डिसिप्लिन में रह रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, तो क्वेश्चन बनने ही बनने यार, इसमें कोई वो दो राय नहीं है। चले दोस्तों, अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि सर ये जो लड़ाई हो रही है वो केवल और केवल इन तीन चीजों के लिए क्यों हो रही है, लेंथ, मास, टाइम। कोई बाकी चीजों के लिए लड़ाई क्यों नहीं कर रहा कि टेम्परेचर को सेल्सियस में लेना है, केल्विन में लेना है, फ़ारेनहाइट में लेना है, इनके लिए क्यों नहीं लड़ रहे सब? केवल और केवल इन तीन चीजों के लिए क्यों लड़ाई हो रही है? क्यों जितने भी अलग अलग सिस्टम है केवल वो इन तीनों के बारे में ही क्यों बता रहे हैं? बताओ बताओ जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। क्योंकि दोस्तों स्टार्टिंग में physics इतनी डेवलप नहीं थी। हमारी जो फंडामेंटल क्वांटिटीज थी ना, जो मूल राशियां थी, मूल राशियां जो किसी पे डिपेंडेंट ना हो, वो तीन ही थी, लेंथ, मास, टाइम। लेकिन समय के साथ में physics आप लोगों की और डेवलप होती गई। उसके बाद में हम लोगों ने इंक्लूड करा इलेक्ट्रिक करंट को, टेम्परेचर को। पहले physics इतनी ज्यादा डेवलप नहीं थी, तो हम लोग तीन, तीन ही फंडामेंटल क्वांटिटी थी, पहले तीन मूल राशि थी, बाद में कितनी हो गई, सात हो गई आपकी। ठीक है, आ जाओ। अब यार मान लो इंडिया वाले इस्तेमाल कर रहे हैं ये, इंडिया वाले इस्तेमाल कर रहे हैं ये, ठीक है, कोई दिक्कत। और ये मान लो कुछ भी कोई दूसरा, मान लो ये सीजीएस, ये अमेरिका वाले इस्तेमाल कर रहे हैं ये सीजीएस वाला, क्लियर है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अब मान लो अमेरिका ने कोई भी चीज भेजी, या थोड़ा सा उल्टा लिख लेता, मान लो इंडिया में ये रूल है कि आप लोगों को फॉलो करना है सीजीएस सिस्टम में, कोई से भी सिस्टम ले लो, मान लो ये इंडिया है, इंडिया में हम लोग फॉलो कर रहे हैं, मान लीजिए फॉर एग्जांपल बता रहा हूं मैं, सीजीएस सिस्टम फॉलो कर रहे हैं, क्लियर है। और मान लो दोस्तों एमकेएस सिस्टम फॉलो हो रहा है, कुछ मान लो पाकिस्तान में फॉलो हो रहा है, समझ गए बात को। अब इंडिया से कुछ गोल्ड गया, लो भैया पाकिस्तान वाले तुम ले लो, उन्होंने पैसे दिए थे, तो इंडिया ने बोला, पाकिस्तान ने पूछा कितना है, तो हमने बोला सौ।
खुश हो गए यार, एमकेएस सिस्टम ही जानते रहे सब, और 100 किलोग्राम गोल्ड आया, और हमारी नजर में गोल्ड कितना था, 100 ग्राम था। क्लियर? तो दोस्तों एक ऐसा सिस्टम आना जरूरी था जो कि इंटरनेशनली क्या हो, वैलिड हो। वहां पर ये ना हो कौन से में एमके चल रहा है, किसमें एसआई चल रहा है, किसमें एफपीएस चल रहा है। तो एक इंटरनेशनली सिस्टम आना जरूरी था जो कि वर्ल्ड वाइड क्या हो, एप्लीकेबल हो। तो इस सिस्टम को हम लोग बोलते हैं एसआई सिस्टम। इसको शॉर्ट में हम लोग क्या बोलते हैं, एसआई सिस्टम हम लोग बोलते हैं, ध्यान रखेंगे एसआई सिस्टम। इसकी फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट। तो इन्होंने बोला कि भैया तीन चीज के लिए लड़ाई कर रहे हो ना आप, लेंथ के लिए, मास के लिए, टाइम के लिए, आगे जाके तो और भी लड़ाई होगी। तो मैं सातों जो फंडामेंटल क्वांटिटी है, सातों जो मूल राशि है उनके बारे में बता देता हूं किसका मात्रक क्या होगा। ठीक है, तो आ जाइए। तो इन्होंने बोला कि जो टाइम होगा उसका मात्रक सेकंड होगा। इन्होंने बोला जो लंबाई होगा उसका मात्रक मीटर होगा। इन्होंने बोला जो द्रव्यमान होगा इसका मात्रक क्या होगा, किलोग्राम होगा। और अगर आप लोग ध्यान से देखेंगे एमकेएस भी तो यही बोलता था, अरे एमकेएस भी तो यही बोलता था कि जो लेंथ होती है उसको मीटर में नापो, मास को किलोग्राम में मापो और टाइम को सेकंड में मापो। एमकेएस भी यही बोलता था ना, तो ये भी यही बोल रहा है कि टाइम को मेजर करो सेकंड में, लेंथ को करो मीटर में और द्रव्यमान को करो किलोग्राम में। तो आप लोगों से पूछा जाता है कि जो एसआई सिस्टम है, एसआई सिस्टम वो किसका एक्सपेंशन है, सीजीएस का है, एफपीएस का है, एमकेएस का है। ये एमकेएस का ही एक्सटेंशन है, क्योंकि एमकेएस बोलता था लंबाई को, मास को, टाइम को इसमें मेजर करो, वही चीज फॉलो फॉलो हो रही है। और इसके आगे चार चीजें और बता दी इसने, तो एमकेएस का ही एक्सपेंशन हो गया ना ये, ध्यान रखेंगे। और इन्होंने बताया एसआई में इलेक्ट्रिक करंट को आप लोग मेजर करो एम्पियर में, टेम्परेचर को मेजर करो केल्विन में। दोस्तों ये बहुत बार हम लोग गलती करते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है टेम्परेचर का एसआई मात्रक क्या है और हम लोग सेल्सियस लगा देते हैं। ध्यान रखेंगे दोस्तों, सेल्सियस नहीं होता ना फ़ारेनहाइट होता, क्या होता है, केल्विन होता है। ठीक है, अरे क्लियर है? ठीक है, चलो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस, देखो इस बार NTPC में पूछा गया है पदार्थ की मात्रा किसमें मेजर करोगे, तो मोल में करते हैं। अब आप लोग बोलोगे सर मैं कोई भी चीज लाता हूं वो तो किलोग्राम में होती है ना, तो सर अमाउंट ऑफ सब्सटेंस और मास में क्या डिफरेंस है? दोस्तों मुझे एक चीज बताइए, ये एक कंटेनर मैंने लिया, समझ गए, इसमें चिन्नू से आपने कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ दी, चिन्नी से छोड़ दी। अब आप लोग जब इसका द्रव्यमान देखोगे तो द्रव्यमान तो इसका कुछ आएगा नहीं, मान लो पॉइंट जीरो जीरो वन ग्राम ऐसा कुछ आ रहा है। बट आप लोग अगर ध्यान से देखोगे जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस आपने छोड़ी, CO2 gas छोड़ी, तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड के बहुत सारे मॉलिक्यूल है, बहुत सारे अणु हैं। तो कितने हैं यार? तो जब आप लोगों ने सुना होगा एक मोल, दो मोल, पॉइंट फोर मोल, तो जो अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है, कितनी मात्रा है, उसको हम लोग मेजर करते हैं दोस्तों, किसमें, मोल में मेजर करते हैं, ध्यान रखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ज्योति तीव्रता जो होती है उसको किसमें मेजर करा जाता है, कैंडेला में करा जाता है। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। तो आप लोगों के पास में क्या हो गए दोस्तों, सात मूल मात्रक हो गए और सातों के सातों की मैंने आप लोगों को यूनिट बता दी है। अब बात करते हैं डेराइव्ड क्वांटिटी की, ठीक है दोस्तों। फंडामेंटल क्वांटिटी क्या होती है, फंडामेंटल क्वांटिटी क्या होती है, इन्हीं से ही आप लोग की डेराइव्ड क्वांटिटी बनती है। क्लियर? अरे फंडामेंटल क्वांटिटी क्या होती है, जिसके लिए किसी और चीज की रिक्वायरमेंट ना पड़े, जैसे लेंथ के लिए, टाइम के लिए, मास के लिए। हम लोगों को लगा हमारा सारा काम आसान हो गया, हम लोग एरिया निकालने गए, एरिया, एरिया क्या होता है आप लोगों का, चलो ये बाकी का करेंगे हम लोग कल, ठीक है। तो आज का इतना रखते हैं, फिर फंडामेंटल ये डायरेक्ट क्वांटिटी हम लोग कल डिस्कस करेंगे, ठीक है। क्लियर? ठीक है, डायरेक्ट क्वांटिटी हम लोग डिस्कस करेंगे कल, और बाकी के तो ये कल अपना चैप्टर हो जाएगा। तो दोस्तों डेली 1 पीएम 2 पीएम पे Unacademy पे मेरी क्लास होती है, मिस ना करें, एमसीक्यू कराते हैं। यहाँ पर आप लोगों को आपकी रैंक भी मिलती है। तो सर कैसे ज्वाइन करना है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करें, वहां पर गोल सेलेक्ट करें, एसएससी एग्जाम, इसके आप लोग स्पेशल क्लासेज में आइए, मेरा नाम सर्च करिए नीरज जांगिड़, मुझे फॉलो करें, इधर स्पेशल क्लासेज में आपको क्लास मिल जाएगी। जो भी क्लास आप लोग खोलोगे आप लोगों से कोड पूछा जाता है, नीरज इलेवन लगा के आप लोग इसको अनलॉक कर ले, ठीक है दोस्तों। एक चीज और बता दूं, science का मेरा कंप्लीट फाउंडेशन कोर्स है, जिसको भी पढ़ना है, चाहे वो नाइन्थ क्लास में हो, टेंथ क्लास में हो, है ना, एसएससी की तैयारी कर रहे हो, railway की, डिफेंस की, आप लोग के सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए आप लोगों का बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल बेसिक से कोर्स है, आप लोग ज्वाइन करिए, जुड़िए। डेली शाम को चार बजे क्लास होती है Unacademy प्लस पे। और दोस्तों जब प्लस सब्सक्रिप्शन से जुड़ोगे तो ऐसा नहीं है science ही मिलेगा, सारा सब्जेक्ट मिल जाएगा, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी और सभी टीचर्स के कोर्सेज आप लोगों को यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। आप लोग को शानदार पीडीएफ मिलती है, जो कोर्स कंप्लीट हो चुके हैं वो भी आप लोग देख सकते हो। तो दोस्तों जिस भी एग्जाम का आप लोग सब्सक्रिप्शन लेंगे ना, जैसे मान लो कोई आईआईटी जेईई का तैयारी कर रहा है, कोई नाइन्थ क्लास का, कोई टेंथ क्लास का, तो सब्सक्रिप्शन लेते हो तो यहाँ पर प्राइस आता है, तो ये पे ना करें, कोड लगाओ नीरज ग्यारह, जो डिस्काउंट है वो वाली प्राइस पे करिए। तो नीरज इलेवन कोड आप लोग का हर जगह एप्लीकेबल है, लगाओ और डिस्काउंट पाओ। इसकी पीडीएफ में आपको आधे घंटे के बाद में कमेंट में मिल जाएगी, ठीक है। ओके, चलो मिलते हैं दोपहर एक बजे, बाय बाय, टेक केयर।